नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ अपना ये ब्रांड न्यू शो लेकर, और IndiaTV में आज हमारे इस प्रोग्राम का पहला दिन है, तो इसके लिए सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े। और प्रोग्राम का नाम है Coffee Par Kurukshetra. अब इस प्रोग्राम, आप कहेंगे प्रोग्राम तो रोज हम बहुत सारे चैनल्स पर देखते हैं, बहुत सारी जगह पर देखते हैं, आजकल तो सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर बहुत सारे व्यूज आते हैं। तो इस प्रोग्राम में क्या खास होगा, तो मैं जरा जल्दी से आपको वो बता देता हूं, फिर मेहमानों को आप देख ही रहे हैं, बात शुरू करेंगे। देखिए, ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें बात होगी पूरी तरह खुल्लम खुल्ला। जी हां, इस प्रोग्राम के अंदर कोई वैसा सेंसर नहीं है कि इस नेता के बारे में ये मत बताना, अरे इसके बारे में ये मत बोल देना, अरे उसने वो बताया तो ऑफ रिकॉर्ड बताया था, यहां मत बता देना। यहां ऑफ रिकॉर्ड, ऑन रिकॉर्ड सब कुछ बताया जाएगा दोस्तों आपको। और देश की राजनीति में इस वक्त जो चल रहा है, जो बाहर नहीं आ पाता है, जिस नेता के बारे में बाहर नहीं आ पाता है, वो सारी बातें आपको बाहर पता लगेंगी। आज आपको पता लगेगा कि देश की राजनीति में नरेंद्र मोदी इस वक्त क्या सोच रहे हैं, आपको पता चलेगा अमित शाह की स्ट्रेटेजी क्या है, आपको पता चलेगा सोनिया गांधी, राहुल गांधी कर क्या रहे हैं या क्या नहीं कर रहे हैं, राहुल गांधी जो है वो देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं क्या, तमाम तरीके के सवाल, तमाम तरीके की स्पेकुलेशन है, और देश के सारे बड़े नेताओं के अंदर की बातें आपको इस प्रोग्राम के अंदर पता चलेंगी। तो मैं जरा जल्दी से आपको पहले मेहमानों से मिलवा देता हूं। हमारे साथ एक बड़ा स्टीम्ड पैनल है आज। दीपक चौरसिया जी हमारे साथ हैं। दीपक जी हम सबके सीनियर रहे पत्रकारिता में, और देश के, मैं कहना चाहूंगा, कम से कम हिंदी न्यूज इंडस्ट्री के पहले सुपरस्टार मेरे सामने बैठे हुए दीपक चौरसिया सर, बहुत स्वागत सर आपका।
आपने कुछ ज्यादा बोल दिया, आपने कुछ ज्यादा बोल दिया सौरभ, बिल्कुल ज्यादा बोल दिया।
ना ना सर, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बिल्कुल ज्यादा नहीं बोला मैंने। दीपक चौरसिया सर को आप सब देख रहे हैं, मेरे ख्याल से ढाई दशक तो हो ही गए, ज्यादा ही हो गया सर, इकतीस साल, इकतीस साल, मतलब सोनिया गांधी का एरा था, तब से आपने शुरुआत की थी।
इकतीस साल इस महीने में, जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
हुँ?
और सोनिया गांधी पॉलिटिक्स में आई नहीं थी तब।
अच्छा अच्छा,
मैंने वो सीन देखा है जब सीताराम केसरी का प्ले कार्ड उठा उठाया निकाला गया था और सोनिया गांधी जी का लगाया गया था।
टॉयलेट में बंद कर दिया था
जी हाँ, नहीं टॉयलेट बंद तो नहीं किया था उनको, ये गलत बात है, ये गलत बात है, लेकिन हाँ नेम प्लेट जरूर लगाया था सोनिया गांधी का, सीताराम केसरी का उतार गया था।
सब यही बताते हैं, टॉयलेट में बंद कर दिया था सर। आज लेकिन अब इस प्रोग्राम कुछ छुपाना नहीं है सर, ये पहली शर्त है इस प्रोग्राम की।
इस प्रोग्राम की पहली शर्त में मैं आपके सामने एक शेर अर्ज करता हूं और मेरा शेर जरूर सुनेगा आप, ये मैं राहुल जी के लिए बोल रहा हूं, है ना, सुनिएगा।
जरूर जरूर, अच्छा,
सारा शहर ही जिसकी तलाश में गुम था, सारा शहर ही जिसकी तलाश में गुम था, मैं उसके घर का पता किससे पूछता यारो।
हाँ हाँ हाँ, क्या बात है,
तब राहुल गांधी के बारे में आप कुछ पूछेंगे तो ये शेर उन पर हंड्रेड परसेंट फिट बैठता है।
चलिए ठीक है। आदेश रावल जी,
पूरा शहर ही जानना चाहता है कैसे समझे इस मिस्ट्री।
मैं मैं आ रहा हूं ना सर, उस पर आ रहा हूं मैं। आदेश रावल, आदेश लोकमत से जुड़े हुए हैं फिलहाल। और आदेश मेरे ख्याल से बीस एक साल तो मुझे हो गए करते हुए इंडस्ट्री में काम, पंद्रह हजार।
नहीं, मुझे पंद्रह साल हुए।
और लेकिन आदेश की जो पकड़ है ना, खास तौर पर मतलब आज की राजनीति की नब्ज और खासकर कांग्रेस पार्टी पर, आपको इंडस्ट्री के अंदर बहुत कम लोग मिलेंगे ऐसे जो इतनी अच्छी तरह कांग्रेस को जानते हैं जितना आदेश जानते हैं। आदेश से भी वही शर्त है सर, छुपाना कुछ नहीं है, सब बताना है।
पक्का प्रॉमिस हंड्रेड परसेंट।
और शांतनु शांतनु गुप्ता को आप तो सुनते ही हैं, पॉडकास्ट पे सुनते हैं, मेरे प्रोग्राम में भी आते रहते हैं अक्सर। शांतनु काम करते हैं पर्सनालिटीज के ऊपर, जैसे योगी जी पर उन्होंने किताबें लिखी हुई हैं, मोदी जी के ऊपर काम किया हुआ है उन्होंने। अब इन्होंने राहुल गांधी पर काम किया कि नहीं किया मुझे पता नहीं, किया कुछ काम राहुल गांधी पर?
अभी तक तो नहीं अभी तक तो नहीं।
कुछ तो स्टडी किया होगा राहुल गांधी पर, बहुत किया है।
स्टडी बहुत किया
जल्दी करेंगे।
आज आज का ऐसा आज के आज का टॉपिक ही राहुल गांधी है। अब आज का टॉपिक राहुल गांधी है। अब आप राहुल गांधी के बारे में जो जानना चाहते थे आज तक, आज आपको इस प्रोग्राम में आधे घंटे के अंदर सब कुछ मिल जाएगा। इनसे मेरी शर्त है कुछ छुपाएंगे नहीं, और आपसे मेरी शर्त है आप कहीं जाएंगे नहीं। तो मैं राहुल गांधी पर बात शुरू कर रहा हूं। देखिए, ये कोई कहे कि साहब या तो हमने तो गठबंधन बना लिया, ये तो कलेक्टिव लीडरशिप है। देश के अंदर कलेक्टिव लीडरशिप कुछ नहीं होती। वोटर जब जाता है तो दिमाग में सोच के जाता है मुझे वोट प्रधानमंत्री किसको बनाना है, और नाम दो ही हैं, नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी, दो ही नाम है और कुछ नहीं है। इलेक्शन ही दो लोगों के बीच का है, किसको प्रधानमंत्री बनाना है। राहुल गांधी पर हम बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जैसे सर ने कहा कि भाई बहुत लोग पूछते हैं राहुल गांधी ये नॉन सीरियस पॉलिटिशियन है, रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन है, आ, क्या इनकी Politics फर्स्ट चॉइस नहीं थी, कुछ और करना चाहते थे, किसी के प्रेशर में Politics में आ गए क्या? अब आज इनको प्रशांत किशोर ने सलाह दी थी कि भाई इस चुनाव में भी तुमसे कुछ नहीं बने तो प्लीज हट जाना।
prashant kishore की 2017 की सलाह उन्होंने मानी थी कि priyanka gandhi को बना दे, तो प्रशांत कह के निकल जाएंगे, राहुल मानेंगे कि नहीं मानेंगे मुझे इस पर बहुत बड़ा डाउट है।
नहीं, लेकिन राहुल गांधी ने इस्तीफा तो दे दिया था 2019 के अंदर, अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था।
ले, हाँ, लेकिन उसके बाद जो चार्टर उन्होंने लिखा था क्या 2024 में उसको इंप्लीमेंट कर रहे हैं? जो नौ पॉइंट्स उन्होंने लिखे थे कि पार्टी को ऐसे चलना चाहिए, डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए, अब तो पांच पार्टी के अंदर अलग अलग पावर सेंटर्स बन गए हैं,
नहीं सर, मैं ये पूछ रहा हूं आपसे, राहुल गांधी ने तो इस्तीफा दे दिया ना, तो इस्तीफा दे दिया तो आज भी पार्टी राहुल गांधी क्यों चला रहे हैं?
इसीलिए चला रहे हैं क्योंकि वो गांधी है। सिंपल सा सवाल, गांधी चलाता है कांग्रेस की पार्टी, ये वाला धड़ा गांधी चलाता है, और कोई बीच में आता है टेम्परेरी अरेंजमेंट के लिए तो गांधी उसको थोड़ा सा पुश करते हैं या पॉलिटिकली पीछे डालते हैं।
गांधी चला गांधी चला सकते हैं।
और फिर राहुल गांधी।
आज बॉस कौन है कांग्रेस का?
जब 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 मल्लिकार्जुन खड़गे को कहना पड़े कि मुझे हाईकमान से पूछना है तो फिर बॉस कौन हुआ?
सोनिया गांधी भी नहीं, राहुल गांधी।
राहुल गांधी हुए, सोनिया गांधी हुए। लेकिन अब जानते हैं आप सोनिया गांधी की तबीयत जो है नासाज रहती है, हम सब उनकी हेल्थ की परिस्थितियों से वाकिफ है, तो वो चाहती हैं कि ड्राइविंग सीट पर राहुल गांधी रहें।
तो वो इस्तीफा बस कागज पे था।
मैं कागज पे इस्तीफा नहीं कहूंगा, राहुल गांधी कुछ नया और इनोवेटिव सोचते हैं, बट उसको जमीन पे कभी नहीं ला पाते।
अच्छा ठीक है। अब जैसे अभी जिन लोगों ने पार्टी छोड़ी, कांग्रेस पार्टी, बहुत सारे लोगों ने छोड़ी। संजय निरुपम ने कहा पांच पावर सेंटर हैं कांग्रेस पार्टी के अंदर। एक उनके प्रवक्ता ने गौरव वल्लभ ने पार्टी छोड़ी तो उन्होंने कहा कि जो जो किसी का पीए रहा हो आज वो तय करता है चुनाव कौन लड़ेगा।
वो टिकट बांट रहा है, वो तय कर रहा है पार्टी की पॉलिसी क्या होगी, क्या लाइन होनी चाहिए पार्टी की।
क्या क्या समझे आप, कौन है वो?
किसके आप बताओ।
जयराम रमेश।
जयराम रमेश के बारे में कह रहे हैं।
जयराम रमेश मीडिया के इंचार्ज हैं पिछले लगभग दो ढाई साल से। और जब जब भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हुई या उससे पहले जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई थी, उसमें भी जयराम रमेश ने ही पूरा मैनेजमेंट संभाला था। और ऐसा कहते हैं कि राहुल गांधी के बहुत करीबी हैं, मेन एडवाइज़र हैं, लेकिन खड़गे साहब जो है वो उनको पसंद नहीं करते। खड़गे साहब क्योंकि कर्नाटक से आते हैं, वो खुद कर्नाटक से हैं।
ओ
और जो जो पीए की बात कही, ये कहाँ से आई? ऐसा कहा जाता है कांग्रेस सर्कल्स में कि जयराम रमेश पी चिदम्बरम के पीए होते थे और ये ड्राफ्टिंग के मास्टर हैं, यानी इनको सिर्फ ड्राफ्टिंग अच्छे से आती है, बाकी पॉलिटिकल कॉल इनकी इतनी अच्छी नहीं होती। और चार बार के सांसद हैं, राज्यसभा में हैं। तो और एक और चीज़ है, अभी आपने देखा होगा एक रोहन गुप्ता ने भी छोड़ी पार्टी, उन्होंने भी एक बात कही, उनका भी इशारा इनकी तरफ था।
हाँ हाँ,
बेसिकली क्या था कि रोहन, हाँ ह्यूमिलिएट करते हैं।
ह्यूमिलेट करते हैं, मतलब परेशान किया है।
जैसे किसी ने फ़ोन किया, उनके किसी को टिकट मिली लोकसभा की, कहा कि सर आप I need your blessings, आपका आशीर्वाद चाहिए, मुझे टिकट मिली है। तो बोला हाँ ठीक है, मुझे पता है, वहाँ कोई था ही नहीं और आप अकेले थे, आपको मिल गया।
<laughs>
तो आप कोई आपसे आशीर्वाद मांग रहा है,
और ये राहुल गांधी के एडवाइजर है,
ये सबके एडवाइजर हैं, ये इस टाइम कांग्रेस पार्टी चला रहे हैं।
सबके एडवाइजर।
दो लोग इस टाइम कांग्रेस पार्टी चला रहे हैं गांधी फैमिली के बाद, एक के सी वेणुगोपाल, दूसरे जयराम रमेश।
हाँ अच्छा,
तो और दोनों ही साउथ से आते हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे कर्नाटक कर्नाटक से आते हैं, वेणुगोपाल केरल से आते हैं, जयराम रमेश कर्नाटक से आते हैं।
वो खुद से, हाँ।
तो
तो नॉर्थ की इनकी समझ वैसी नहीं है।
मुझे लगता है इनकी पॉलिटिकल समझ ही वैसे नहीं है।
ओ
खड़गे साहब पुराने पॉलिटिशियन हैं, सांसद रहे, एमएलए बहुत बार बने, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उनके पास सारी पावर्स नहीं है। बेसिकली जो डिफैक्टो प्रेसिडेंट है वो के सी वेणुगोपाल है, जो थोड़ा बहुत काम बचता है वो फिर जयराम रमेश कर लेते हैं।
de facto president KC Venugopal हैं,
हाँ, मैं आपको मैं आपको ये बताता हूँ कि आजकल समस्या क्या है कांग्रेस पार्टी के वर्कर्स की। आ, कोई राहुल गांधी के पास गया कि सर, अगर बाई चांस वो पहुंच गया, क्योंकि वो किसी से मिल, अगर वो बाई चांस वहाँ तक पहुंच गया, क्योंकि वो किसी से मिलते नहीं है, वो कहते हैं कि मैं इसलिए नहीं मिलता क्योंकि कांग्रेस प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, मैं उनकी पावर को डिमीन करना नहीं चाहता।
बाई चांस से पहुंच गए, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट।
तो वो कहेंगे आप जाइए, आप खड़गे जी से बात कीजिए। वो खड़गे जी के पास चले गए, वो कहेंगे कि आप जाइए वेणुगोपाल से बात कीजिए। वो वेणुगोपाल के पास चले गए, ठीक है मैं राहुल जी से बात करता हूँ।
और राहुल जी किसी से बात करते नहीं,
वो कहते हैं मैं तो मैं प्रेसिडेंट नहीं हूँ।
हम्म,
देखिए 2019 में जब उन्होंने इस्तीफा दिया था, वो तीन पेज की चिट्ठी थी। उसमें क्या था सबसे मेन बात, सबसे पहली बात ये थी कि मैं जिम्मेदारी लेता हूँ उस हार की और इस्तीफा देता हूँ, और उनको उम्मीद, और मुझे उम्मीद है कि बाकी लोग भी ऐसा करेंगे, लेकिन किसी ने नहीं किया, नहीं किया।
उनके अलावा किसी ने नहीं दिया।
जितने जनरल सेक्रेटरी बन के बैठे हुए थे, जो जो सो कॉल्ड उनकी मदर सोनिया गांधी की कांग्रेस से एसोसिएटेड थे यूपीए टू के उन दस सालों से, उनमें से किसी ने रिजाइन नहीं किया। तो उनकी जो उम्मीदें थी वो टूट गई।
फिर तीसरी बात थी कि गांधी परिवार से बाहर के अध्यक्ष बनेगा, ठीक है, लेकिन उनको बनने में 19 से लेके और 23 तक, यानी 22 एंड तक लगभग तीन साल लगे।
हाँ।
और तब तब हाँ इंटरिम प्रेसिडेंट रखा गया उनको, वापसी उनकी हुई और उसके बाद खड़गे साहब को बनाया गया।
जब इंटरिम प्रेसिडेंट रही सोनिया गांधी। हाँ।
पहली चॉइस अशोक गहलोत थे, अब उन्होंने जो कुछ किया राजस्थान में वो सबको पता है, और उसके बाद खड़गे साहब को लाया गया।
हाँ।
लेकिन खड़गे साहब हैं प्रेसिडेंट, लेकिन जैसे आपने कहा कि पावर सेंटर बहुत ज़्यादा है, निरुपम ने आरोप लगाया, दरअसल पावर सेंटर ज़्यादा नहीं है, वो दिखते ज़्यादा है।
किसके हाथ में है? असली पावर किसके हाथ में है?
मैंने बताया ना डिफेक्टिव प्रेसिडेंट कौन है, वो रिप्रेजेंट करते हैं राहुल गांधी को।
किसी भी नहीं Rahul Gandhi.
हाँ बिल्कुल सिंपल, इसमें इसमें बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई इतना बड़ा मतलब रॉकेट साइंस नहीं समझने में, सबको दिख रहा है, वो सबके सामने, पूरी पार्टी को पता है।
Supreme supreme boss is Rahul Gandhi.
मैं कोई ऐसी बात नहीं बोल रहा हूँ कि जो आ, मतलब कुछ ऐसा हो कि किसी को मालूम ही नहीं है। कांग्रेस पार्टी के भीतर जितना भी सर्कल है, जितने भी राजनीतिक लोग हैं, सबको इस बात का अंदेशा है कि किसके किससे जाके मिल रहा है और कहाँ से।
आइडियाज़ कौन देता है कांग्रेस में? मतलब जैसे मतलब राहुल गांधी की यात्रा निकलनी चाहिए,
होते भी हैं वहां पर, होते भी हैं आइडियाज।
जो थोड़ा, हाँ, जो
राहुल गांधी को यहाँ से चुनाव लड़ना चाहिए, प्रियंका को नहीं लड़ना चाहिए,
अभी अब,
नहीं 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 देखिए
आइडियाज़ कहां से आते हैं ये?
अभी तक ये डिसाइड ही नहीं कर पाए कि अपने फैमिली की रायबरेली और जो है वो अमेठी वो लड़े कि ना लड़े। मतलब इससे इससे ज्यादा, माफ कीजिएगा इस शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, मुझे थोड़ा सोबर होना चाहिए, इससे ज्यादा कांग्रेस की बैंक्रप्सी मैंने आज तक नहीं देखी कि आप यही नहीं डिसाइड कर पा रहे हो कि आपको फैमिली सीटों पे क्या करना है। फिर ये बातें तो खत्म ही हो जाती है कि आइडिया कहाँ से आते हैं, जनरेट कहाँ से होते हैं, कौन उनको एग्जीक्यूट करता है। यहाँ तो मामला गड़बड़ा जाता है आदर्श भाई।
नहीं, ये ऐसी डिसीजन मेकिंग कहां हो रही है, मैं ये जानना चाहता
देखिए, जहाँ तक गांधी परिवार के लड़ने का सवाल है, वो तो फैमिली खुद ही तय करती है कि उनको कहाँ से लड़ना और कहाँ से नहीं लड़ना है। अब आप वापस चलिए 2019 में, जहाँ से मैंने आपको इस्तीफे की बात बताई। 19 में इस बात का फैसला किसने किया कि राहुल गांधी दो सीटों पर लड़ेंगे? क्योंकि इनके पास अमेठी की सर्वे रिपोर्ट थी, सर्वेज थे इनके पास कि भाई वहाँ पे दिक्कत है, जैसा दिख रहा है वैसा माहौल नहीं है, आप हार भी सकते हो।
हूं। हार रहे हैं।
तो केरल की जो लीडरशिप थी, मुझे अच्छे से याद है कि एक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी, उसमें सब लोग बुलाए गए, इसमें ए के एंटनी, के सी वेणुगोपाल, उन सबने मिलकर फैसला किया और केरल की लॉबी ही राहुल गांधी को वहाँ वायनाड लेके गई। इसलिए आज उनकी फर्स्ट चॉइस जो आप देखिए, जो पहली सीईसी की मीटिंग हुई हाँ। उसमें वायनाड को क्लियर किया गया और तीन तारीख को राहुल गांधी ने नॉमिनेशन कर दिया। यानी उन्होंने साफ ये मैसेज दे दिया कि मेरी जो फर्स्ट चॉइस है वो वायनाड है।
नहीं तो ये जो बीजेपी इल्जाम लगाती है कि सेफ सीट की वजह से गए थे, डेमोग्राफी की वजह से, इस बात सही है? सेफ सीट चुनी गई थी वायनाड इनके लिए।
देखिए, बड़े नेताओं के लिए, जितने भी बड़े नेता हैं अक्रॉस द पार्टी, सबके लिए सेफ सीट ही ढूंढी जाती है। कोई ऐसा नहीं है कि वो एक एक्सेप्शनल किया गया राहुल गांधी के लिए।
हाँ
बनारस क्यों गए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी? इसीलिए गए, सबको पता था सेफ सीट है और जिस जिस तरीके से चीज़ें बटी हुई थी पिछले चुनाव में, उसका फायदा मिला, धार्मिक सीट थी।
ठीक है, आप ठीक है, आप मतलब कांग्रेस पार्टी को शायद अंदर से इतना नहीं जानते जितने दीपक जी जानते हैं, आदि जानते हैं। आपके मन में सवाल क्या है कांग्रेस का, कांग्रेस को लेकर या राहुल गांधी को लेकर?
देखिए, जो आपने जिस बात से सौरभ शुरू करा था कि क्या वो रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन है? क्या वो पॉलिटिशियन बनना भी चाहते थे? देखिए, मैं तो आंकड़ों पे देखता हूँ। राहुल गांधी इस समय सत्रहवीं लोकसभा चल रही है जो खत्म होने वाली है। सोलहवीं और सत्रहवीं लोकसभा में मैं तो डेटा देखता हूँ। उनका डेटा है, उनकी अटेंडेंस है चालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पचास परसेंट। एक दिन मैंने उनके घर के पास से चलना शुरू करा। आप सत्रहवें मिनट में पार्लियामेंट पहुँच जाते हैं, चलेंगे भी तो साइकिल चलाएँगे तो आप पाँच से सात मिनट में पार्लियामेंट पहुँच पाते हैं। वो पचास परसेंट दिन पार्लियामेंट गए अपने घर से उठ के। आप पार्लियामेंट में तीन चार तरह की चीज़ें कर सकते हैं। पहले तो आप प्रेजेंट हो, फिर आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप डिबेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, प्राइवेट मेंबर बिल, उनका सब जीरो एक दो चार, जबकि नेशनल एवरेज है। आपको लगेगा क्या पार्लियामेंटेरियन कोई पार्लियामेंट नहीं आता है क्या? नेशनल एवरेज है eighty five percent, eighty seven percent. Rahul Gandhi जैसे लोग उसको नीचे कर रहे हैं। तो एक तो मुझे लगता है कि वो रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन है क्या। अब आते हैं उनकी कोचिंग कैसे हो रही है। जैसे बताया कि उनके एक एडवाइजर हैं जयराम रमेश, एक हम विदेश में उनके देखते हैं, क्या नाम है उनका,
सैम पित्रोदा।
सैम पित्रोदा सैम पित्रोदा।
सैम पिट्रोडा। देखिए, अगर अभी हमें सामने आपके नरेंद्र मोदी जी का पोस्टर लगा है, उनके लिए गरीबी एक लिव्ड एक्सपीरियंस है। वो दस बाई दस के कमरे में पैदा हुए, उन्होंने स्टेशनों पे चाय बेची और बड़ा एक संघर्ष का जीवन जिया। राहुल गांधी के लिए पॉवर्टी, गरीबी और भारत का जो पूरा जीवन है वो एक ट्यूशन की क्लास है, ट्यूशन का टॉपिक है। और ट्यूटर कैसे हैं उनके? सैम पिट्रोडा और जयराम रमेश।
जयराम रमेश।
तो ये एक राहुल गांधी पैकेज है। उसके बाद फिर वो कहीं जाके कभी वो एमएसपी और एमआरपी में कंफ्यूज हो जाते हैं, कभी कहते हैं वो कास्ट सेंसस से जीएसटी में फर्क पड़ जाएगा, तो आदमी को चकरा जाता है कि आदमी क्या है रहा है।
तो आप आपकी पहली क्यूरियोसिटी खत्म कर देते हैं व्यूअर्स की भी। Sir, Rahul Gandhi non serious politician है, रिलक्टेंट पॉलिटिशियन है या मिस मिसअंडरस्टूड पॉलिटिशियन है?
मैं तीनों नहीं कहूँगा, इस तीनों टर्म को बहुत बार कहा जा चुका है। मेरे ख्याल से बच्चा एक है घर के अंदर और बच्चे को कहा जाता है कि बेटा तुझे डॉक्टर बनना है। अब बच्चे में क्वालिटी हो कि वो डॉक्टर ना बने, इंजीनियर बन पाए, लेकिन आपको ट्रेनिंग वही दी जा रही है, डॉक्टर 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 डॉक्टर। सिखाने वाले आपको डॉक्टर ही सिखा रहे हैं। आपका मन, मुझे नहीं पता उनका मन इंजीनियरिंग में लगता है कि नहीं लगता है, हालाँकि हाल ही में उन्होंने वो जो नट पाने,
मैंने तो सुना है वो हवाई जहाज़ भी उड़ा लेते हैं, हवाई जहाज़ उड़ाना जानते हैं।
हम्म।
वो नहीं नहीं वो अभी वो
नहीं, प्रोफेशनल पायलट।
मोटरसाइकिल का नट ठीक करा उन्होंने।
मोटरसाइकिल को भी ठीक कर रहे थे। तो मैं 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 सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि उनका उनका परिवेश देखिए, उनका परिवेश देखिए। एक ऐसे घर में पैदा हुए जहाँ दादी प्राइम मिनिस्टर थी, पर नाना जिनको बात करें जवाहरलाल नेहरू, वो प्राइम मिनिस्टर थे, पिता प्राइम मिनिस्टर थे। तो आप उनका परिवेश देखिए, क्या ऐसा आदमी जो हमेशा प्राइम मिनिस्टर हाउस में रहा होगा वो भारत की गरीबी को, भारत की गलियों को समझ सकता है या समझ, ठीक है, इसके लिए दोष नहीं दिया जा सकता।
इसके लिए तो उनको दोष नहीं दिया जा सकता। हाँ,
लेकिन दूसरी चीज होती है ना सीखने की। मिसेस मिसेस सोनिया गांधी इटली से आई हैं, लेकिन उन्होंने इंदिरा गांधी से सीखा और इंदिरा गांधी से जो जो सीखा, उन्होंने दस साल का यूपीए का शासन चलाया, उन्होंने उतना बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेला कि वो जो है प्रधानमंत्री का पद नहीं लेंगे। तो ये भी चीजें थी जो राहुल गांधी सीख सकते थे।
ये आपको राहुल गांधी ने बताया था ना, आपने इंटरव्यू किया था उस वक्त दो हज़ार चार में।
क्या जी मैंने राहुल गांधी का इंटरव्यू किया था सेंट्रल हाउस के बाहर जब सोनिया गांधी ने पद रिफ्यूज किया था, और मैंने उनसे पूछा था कि क्या परिवार आपको कहेगा कि नहीं माँ पद वापस ले लो, तो उन्होंने कहा था नहीं मेरी माँ किसी भी हालत में इस पद को वापस नहीं लेगी। और मेरे बगल में उस वक्त priyanka gandhi भी खड़ी हुई थी और कांग्रेस के दो तीन मंत्री भी थे। ये उस दिन की बात है जिस दिन सेंट्रल हॉल में उन्होंने रिफ्यूज किया कि मैं प्रधानमंत्री,
तो राहुल गांधी, आप कह रहे हो राहुल गांधी फैमिली प्रेशर में आ गए Politics में।
मैं ये नहीं कहूंगा, मैं ये कहूंगा कि गांधी नाम का एक बहुत बड़ा बैकलॉग है, पता नहीं राहुल उससे निकलना चाहते हैं, पता नहीं राहुल उसके साथ चलना चाहते हैं, दोनों के बीच में राहुल फंसे हुए हैं। और मुझे नहीं लगता कि वो एक, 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 एक बहुत स्ट्रेट दिमाग से डिसाइड भी कर पा रहे हैं कि उनको करना क्या है।
राजनीति में मन नहीं लगता क्या उनका?
नहीं, देखिए, अगर मन
मन उनका किस चीज में लगता है, शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, उनसे जितने लोग मिलेंगे, माफ करना आदर्श भाई आपको रोका, उनका अटेंशन बहुत शॉर्ट स्पैन के लिए होता है किसी भी चीज पे।
नहीं नहीं
ये उनको जानने वाले कहते हैं और ओपनली स्वीकार करते हैं। और दूसरी उनके सबसे बड़ी दिक्कत शब्दों की कमी, ये भी उनकी एक बहुत बड़ी दिक्कत है।
नहीं, वो तो बहुत ही बड़ी दिक्कत है। अभी इस प्रचार में उन्होंने क्या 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 बातें बोली, भूखे मर जाओगे सारे, कोई कोई बचेगा नहीं, या शराब पी के देश में आग लग जाएगी,
देश में आग लग जाएगी।
मैं दीपक जी की बात से सहमत हूँ कि पहले अंग्रेजी में सोचते हैं फिर हिंदी में उसको बोलते हैं।
मतलब
लेकिन आपने पूछा ना कि कैसे पॉलिटिशियन है, मुझे लगता है एक जिद्दी पॉलिटिशियन है, जितना मैंने पिछले पंद्रह साल में कवर किया है, जिद्दी पॉलिटिशियन है।
जिद्दी।
क्यों बोल रहा हूँ मैं, इसका तर्क देता हूँ आपको कि सत्ता से बाहर रहते हुए दस दस साल के, पंद्रह साल के मुख्यमंत्रियों को या पूर्व मुख्यमंत्रियों को हटाने की सोची। प्रधानमंत्री जी जब सत्ता में आए तो उन्होंने जिसको रखना था रखा, पहले पावर ली और फिर सिस्टम को ठीक किया। राहुल गांधी 2014 से इस कोशिश में लगे हुए हैं कि वो कैसे अपनी कांग्रेस खड़ी करें और कैसे उन लोगों को बाहर का रास्ता दिखाएं जो उनकी बात नहीं सुनते या जो उनको नेता नहीं मानते। फिर अब सवाल जो उनको नेता नहीं मानते या उनकी छवि को लेकर जो सवाल थे, राहुल गांधी ने जो पैदल यात्रा की, भारत जोड़ो यात्रा, कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा, ये कोई इजी काम नहीं था। 25 किलोमीटर रोज पैदल चलना एक
सही बात, सही, बिल्कुल सही बात,
बहुत
डिफिकल्ट टास्क था,
डिफिकल्ट।
बहुत मुश्किल काम था।
बहुत डिफिकल्ट टास्क था। और राहुल गांधी भी जानते थे कि मैं इस यात्रा के जरिए अपनी छवि को जो भी बना रखी है, वो कहते हैं कि IT cell ने मेरे पे पैसा खर्च किया या बीजेपी ने खर्च किया, वो एक जांच का विषय अलग है। लेकिन उस यात्रा के बाद राहुल गांधी की छवि में जाहिर तौर पर बहुत सुधार आया था, इजाफा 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 हुआ था और बहुत टफ काम किया था।
सब मानते थे इस बात को,
लेकिन राहुल गांधी ने गलती ये कर दी कि उनको पहले सत्ता हासिल करनी चाहिए थी, उसके बाद वो अपनी पार्टी के भीतर सफाई करते, जो जो प्रधानमंत्री जी ने की वो राहुल गांधी भी कर सकते थे। तो ये डिफरेंस है दोनों के बीच में।
आप नॉन सीरियस नहीं मानते उनको।
नहीं, बिल्कुल नहीं। राहुल गांधी सब समझते हैं, सब जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। और, और
जो, जो पप्पू वाली टैग चिपकाने की कोशिश हुई उन पर,
तो वो तो वो कहते हैं ना कि मैंने भारत जोड़ो यात्रा क्यों की, कि मैंने तीन महीने में एक यात्रा निकाल ली और अपनी उस हजारों करोड़ की बीजेपी की इन्वेस्टमेंट को धो दिया।
राहुल गांधी यही तो क्लेम करते हैं जो मुझे पप्पू साबित करना चाहते थे।
हम्म, जो मुझे पप्पू साबित करना चाहते थे।
यही यही तो यही तो उनका दावा है।
तो माफ़ कीजिएगा तो पप्पू नहीं है ना?
नहीं नहीं, बहुत स्मार्ट पॉलिटिशियन है, लेकिन उनकी समस्या ये है कि उनकी टक्कर प्राइम मिनिस्टर मोदी से है।
पप्पू नहीं है। अच्छा।
जब भी कंपैरिजन होता है, जब आपने शो स्टार्ट किया तो आपने कहा कि एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी हैं, एक तरफ राहुल गांधी हैं, तो उस कंपैरिजन में मुझे लगता है कि थोड़ा सा वो उनका जो वजन है राजनीतिक थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन इस यात्रा को निकाल के मुझे लगता है जो सबसे बड़ा काम आज के दौर के पॉलिटिशियंस में किसी ने किया वो राहुल गांधी ने किया।
आप कुछ पूछ रहे थे ना?
जी, मैं इसी बात पे जो दीपक जी ने कहा कि वो प्रधानमंत्री आवासों में पैदा हुए तो वो गरीबी तो उन्होंने नहीं देखी और उस पर उन पर हम ब्लेम भी नहीं कर सकते, लेकिन वो ट्रेनिंग तो अपने आप को कर सकते थे।
नहीं कर
अगर मैं उनका सलाहकार होता तो मैं उनसे कहता 2004 में अगर आप प्रधानमंत्री पद नहीं बने, आप रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर क्यों नहीं बन जाते हैं? आप रोज एक गाँव की खाक छानिए, आप एग्रीकल्चर मिनिस्टर क्यों नहीं बन जाते हैं? हाँ। आपको ये डर था कि अरे नहीं, अगर मैं सेकंड इन कमांड बन गया तो फर्स्ट इन कमांड कैसे आऊंगा? आप देखिए, रोज दिखे दिखे देखिए, भारत की जनता तो देखिए, जो दिखता है वही बिकता है।
हाँ।
अब वो दिखे नहीं, वो एक बार मुझे भट्टा परसौल याद आता है, एक बार वो हाथरस में गाड़ी चलाते हुए, लेकिन उसमें भी उनकी एक वीडियो आ गया कि वो समोसे खाते हुए।
भट्टा परसोल में था, भट्टा परसोल में मैं था।
हाँ जी जी जी,
एक बार बताऊं शांतनु भाई,
दीपक जी मैं भी था वहां पे,
मोटरसाइकिल मोटरसाइकिल पे बैठ गए थे ना
आ, आप भी थे मोटरसाइकिल पे, तो मैं था, मैं था, सॉरी सॉरी,
नहीं मैं कह रहा हूँ कभी तो मैं एक बात दीपक जी फिर आप कहिएगा, जब वो जब वो निकले अब इस यात्रा पे, बहुत अच्छा निकले और हमने देखा भी उनको, लेकिन ये उनको बहुत पहले कर देना चाहिए था। इक्यावन साल की उम्र में, जो भी उनकी उम्र हो गई, पचपन के आज
तिरपन साल शायद।
तिरपन तिरपन फिफ्टी सिक्स
तिरपन साल होने वाली है, तिरपन साल की उम्र में अब वो फील्ड में जा रहे हैं और चैनलों पर कह रहा है देखिए वो फील्ड में जा रहे हैं। अरे भाई ऐसा तो नरेंद्र मोदी चालीस साल पचास साल पहले करके भूल चुके हैं और रोज करता है, संघ का कार्यकर्ता रोज करता है एक बात, तो उसको भी ग्लैमराइज करा जा रहा है, वो सड़क पर जा रहे हैं।
हाँ।
भाई नेता सड़क पर नहीं जाएगा तो और क्या ड्राइंग रूम में बैठेगा?
अरे अच्छी अच्छी बात याद आ गई आपकी बात से। अभी प्राइम प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एक रैली में ये कहा कि मुझे दिल्ली में एक नेता ने बताया कि ये गठबंधन, विपक्षी गठबंधन का एक नेता जिद पकड़ के बैठा है कि मुझे प्राइम मिनिस्टर पद का उम्मीदवार घोषित करो, नहीं, नहीं तो मैं प्रचार नहीं करूंगा।
नहीं तो मैं रैली नहीं करूंगा,
कौन है?
हाँ
राहुल गांधी।
मुझे नहीं पता,
क्योंकि राहुल गांधी ने रैली नहीं करी अभी
अरे
मुझे नहीं पता, लेकिन मैं मैं इतना
तक कोई,
पहली शर्त ना
जरूर कहूंगा,
अभी तक रैली नहीं
ना गल, गलत
ना ना मैं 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 मैं
करी उन्होंने।
बात गलत बात।
मैं मैं इतना जरूर कहूंगा, मैं इतना जरूर मैं इतना जरूर कहूंगा, मैं इतना जरूर कहूंगा कि इशारा सिर्फ उन्हीं के तरफ था।
आप पहली शर्त का उल्लंघन कर रहे हैं। हाँ,
मैं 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 प्रधानमंत्री ने क्या कहा, ये
आप ये बात मानने को तैयार हैं कि राहुल गांधी जिद पे जिद उन्होंने जिद की हुई है कि मुझे घोषित करो,
वो किसी भी चीज की जिद कर सकते हैं, इतना मैं
जिद्दी पॉलिटिशियन है,
मैंने
जानता हूं।
अभी बताया।
कहा ना जिद्दी पॉलिटिशियन है।
वो किसी भी बात की जिद कर सकते हैं, वो इस बात की भी जिद कर सकते हैं कि तुमने सैंडविच क्यों रखा मेरे खाने में, मुझे तो जो है वो पिस्ता चाहिए था, पास्ता चाहिए था, रोटी चाहिए थी। वो इस मामले में मैं जानता हूं। उनका भट्टा परसोल का मैं एग्जाम्पल बताता हूं। जो उनको यहां देख रहा था, देखते ही नहीं थे वो, या तो कोई उनको वहां देखे या कोई उनको यहां देखे।
आई कॉन्टैक्ट नहीं करते,
आई कॉन्टेक्ट कहीं करने की कोशिश मैंने सौ बार की होगी भट्टा परसोल में, माइक भी हटाने की कोशिश की जैसा हम लोग रिपोर्टर करते हैं ना।
तो आपको क्या लगा? लैक ऑफ फोकस,
नहीं, लेकर फोकस से मुझे ज्यादा ऐसा लगा कि वो more of arrogancy।
arrogance, arrogant है राहुल गांधी।
जी
नहीं, चूज ही है। अगर किसी से बात करनी है तो अच्छे से करेंगे, और जिससे नहीं करनी है तो आप उनके बेडरूम में घुस जाओ तब भी नहीं करेंगे।
अरे वो हेमंत विश्व शर्मा वाली वो कुत्ते वाली बात ठीक है क्या?
नहीं, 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 मैं, मैं बड़ी इंटरेस्टिंग। अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि कितने लोग हैं जिनसे मन से बात करते हैं। ज्योतिरादित्य निकल गए, मिलिंद देवड़ा निकल गए, जो किचन कैबिनेट वाले, सचिन पायलट उनके निकल गए, सब निकल गए।
नहीं, सचिन पायलट तो है अभी,
सचिन पायलट अभी निकले नहीं है,
अरे
अरे मैंने मैंने आदेश का ही आदेश का ही मैंने एक वीडियो देखा
मतलब बस बैठे हुए।
निकलने की तैयारी में ही है वो।
था, इसमें नहीं, नहीं आप ही की बात का जवाब दे रहा हूँ।
जी,
आज उनका मैंने एक वीडियो देखा था, उसमें बता रहे थे राहुल गांधी के दोस्त कौन है, जिसको बोले ये दोस्त है, यार है, कौन है?
हाँ ठीक कह रहे हैं, ये अच्छी बात।
सिंधिया उनके नज़दीकी दोस्त थे।
अच्छा,
और और सिंधिया सिंधिया
वो छोड़ के चले गए बीजेपी।
कैसे दोस्त, कैसे दोस्त?
सिंधिया ऐसे दोस्त थे कि अगर यहाँ हम लोग बैठे हुए हैं और यहाँ कहें कि एक गिलास पानी आप रखा है, कॉफ़ी रखा है, तो सिंधिया बोलते थे कॉफ़ी ले लीजिए, तो वो कॉफ़ी ले लेते थे उनके कहने से। मिलिंद देवड़ा उनके दोस्त थे। लेकिन मिलिंद देवड़ा के और राहुल के बीच में गांधी परिवार, गा, राहुल गांधी के दफ्तर के एक व्यक्ति ने कुछ ऐसा रोल प्ले किया जिससे उनके बीच डिफरेंसेस हो गए, और वो डिफरेंसेस होने शुरू हुए 2014 के हार के बाद, और वो बढ़ते बढ़ते इतने बढ़ गए कि 19 के बाद तक यहाँ तक आए और उसके बाद मिलिंद देवड़ा छोड़ के चले गए। उनका नाम मैं लेना नहीं चाहता यहाँ पे, क्योंकि ठीक सा ठीक सा नहीं लगता, तो वो छोड़ के चले गए।
ठीक है, ठीक है,
आ, फिर आरपीएन सिंह थे, वो भी चले गए, जितिन प्रसाद भी चले गए। अब उस दौर के यूपीए वन और यूपीए टू के दौर के एक ही व्यक्ति हैं अभी, वो हैं सचिन पायलट।
लेकिन ये दोस्त नहीं है, कह सकते हैं दोस्त।
नहीं कह सकते हैं दोस्त, हाँ कंफर्ट है, बहुत कंफर्ट है। जब उनकी आपस की बातचीत होती है उतनी कंफर्ट वो priyanka gandhi के साथ भी है।
मुझे
ये बुलाते कैसे हैं? मतलब ये राहुल बोलते हैं क्या राहुल जी बोलते हैं, क्या बोलते हैं?
राहुल जी
आरजी बोलते हैं, आरजी,
हाँ, आर जी, उन्हीं को, उन्हीं को मतलब आर जी बोलते हैं, अच्छा, आर जी बोलते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो राहुल के, राहुल गांधी के,
पब्लिकली अगर चार लोग खड़े हैं तो राहुल जी बोल देते हैं, या आपस में बोलते हैं तो आरजी बोल देते हैं।
अब वो तो ठीक है पब्लिक वरना,
वहाँ वो नहीं है कि कोई हायरार्की है कि मुझे जी लगा के ही बोलना है।
पर लेकिन इनके ज्यादातर दोस्त छोड़ गए इनको।
हाँ, ज़्यादातर जो जो राजनीति में थे, जो कांग्रेस पार्टी में थे, जो व्यक्तिगत दोस्त उनको मुझे नहीं पता।
हाँ, जो राजनीति
अब जैसे अमिताभ दुबे हैं, सुमन दुबे के बेटे, वो उनके दोस्त माने जाते हैं। कनिष्क भी उसी कैटेगरी में आते हैं। एक दो लोग और हैं जो प्राइवेट लोग हैं, लेकिन जो राजनीति में इनके दोस्त थे, जो आज सब बीजेपी में हैं, वो चले गए छोड़ के।
अरे आगे सब लोग ये पूछते हैं राहुल गांधी गायब कहाँ हो जाते हैं, कहाँ चले जाते हैं? अभी जैसे अभी उन्होंने यात्रा खत्म की, मुंबई की उन्होंने रैली करी, उसके बाद गायब, हफ्ता भर दस दिन गायब, कहाँ चले जाते हैं?
हम्म। आपने एक चीज़ नोट की कि उन्होंने टी शर्ट क्यों पहनी पूरी यात्रा में, और कितनी सर्दी पड़ती गई, कुछ पहना ही नहीं। कई लोगों ने पूछा, मैंने भी तब चेक किया कि ये हो क्या रहा है ऐसा, भाई ऐसा इनको सर्दी क्यों नहीं लग रही है। तो पता लगा कि जो उनके नज़दीकी लोगों ने बताया कि, कि जहाँ विदेश जाते हैं वहाँ पे ये घंटों मेडिटेशन करते हैं, और अगर आप मतलब इनको अब वो चीज़ फील नहीं होती, इन्होंने अपने आप को वैसा ढाल लिया है कि इतना मेडिटेशन कर लिया कि इनको सर्दी फील नहीं होती, या ये जो चीज़ फील करना चाहें वही फील होती है, ये जो ना करना चाहे तो नहीं होती।
ओ
क्योंकि उसमें फिर सवाल आया था फिटनेस के ऊपर कि जो व्यक्ति सैंतीस सौ किलोमीटर पैदल चल के आ रहा है और रोज चल रहा है पच्चीस किलोमीटर, तो जाहिर है वो फिट तो है, तो फिर वो कैसे था? तो उस जांच में मुझे पता लगा कि ये जो बाहर जाते हैं उसमें एक बड़ा बड़ा रोल मेडिटेशन का है। अब वो अब उसके अलावा क्या है वो मुझे नहीं पता, क्योंकि वो उनकी व्यक्तिगत वो उनकी व्यक्तिगत लाइफ है।
बीजेपी ने मजाक बना दिया था ना इसका ये कि वो ध्यान करने बैंकॉक जाते हैं, ध्यान ध्यान के लिए, मेडिटेशन के लिए बैंकॉक जाते हैं।
क्या करने? हाँ, वहाँ कोई सेंटर है, जाते हैं वहाँ।
अच्छा,
हाँ, वहाँ कोई बड़ा मेडिटेशन सेंटर है, वहाँ जाते हैं।
पर मुझे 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 एक एक बात, सॉरी सॉरी सॉरी, मैं, मैं सिर्फ एक बात जानना चाहता हूँ, अगर वो इतना कुछ फील कर सकते हैं, अगर वो इतना कुछ देख सकते हैं, जो महसूस करना चाहे वो महसूस कर सकते हैं, जो नहीं करना चाहे नहीं कर सकते हैं, तो कांग्रेस का अच्छा सोच लें, दिक्कत क्या है इसमें?
तो ऐसा नहीं है हाँ नहीं बताइए ना।
और कोई मेडिटेशन करने भारत छोड़ के, भारत जितनी स्पिरिचुअल लैंड है उसको छोड़ के बाहर जाएगा, सुनने में बड़ा काउंटर इंट्यूटिव है। भाई आप हिमालय जाएं, आप आप इतनी सुंदर सुंदर जगहें हैं भारत में, मेडिटेशन के बड़े बड़े सेंटर हैं, उसे थोड़ा विपासना चल करें दस दिन के लिए, वहाँ तो फ़ोन भी नहीं रखना होता है, वो फिर भी बड़ा
अब ये उनके मन की मर्जी सर, कहाँ जाना चाहते हैं।
ये ये, ये उनकी व्यक्तिगत चॉइस है।
मुश्किल है सुनना कि पूरा पूरा देश, पूरा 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 विश्व भारत आता है मेडिटेशन करने, कोई
पर मैं मैं
नहीं, लेकिन
वो वो भारत से
यही सोच रहा हूँ।
मौज मौज मस्ती करने के लिए गायब नहीं होते।
बाहर जा रहे हैं मेडिटेशन करना।
नहीं, ये हम कैसे बोल सकते हैं किसी की प्राइवेट लाइफ के बारे में, और हमें बोलना भी नहीं चाहिए ना, तो हमें पता है। और किसी हर किसी व्यक्ति की, जैसे हम लोग, हमारी प्राइवेट लाइफ भी है, उनकी लाइफ भी होगी, इसके बारे में नहीं पता। लेकिन मैंने मुझे मेरा सिर्फ ये जानना था कि ये टी शर्ट कैसे पहन के कैसे चल रहे हैं। तो जब मैंने उसको जानना चाहा तब मुझे पता लगा कि मेडिटेशन करने वहाँ विदेश जाते हैं और घंटों वहाँ बैठ के मेडिटेशन करते हैं।
अरे एक आपने आपने भी सुना होगा कि बहुत सारे लोग अब ये बात करने लगे कि ये बहन भाई के बीच में कुछ दरार है क्या, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के बीच में। मैं आपको बताता हूँ ये आया कि अब कैसे आई बात।
हम्म हम्म हम्म
पहले तो एक कैंपों वाली बात पहले से चलती थी, भाई एक राहुल गांधी कैंप है, एक प्रियंका कैंप है। अब ये थियरी ये है कि प्रियंका गांधी चाहती है कि मैं इलेक्टोरल Politics में आऊं, मैं चुनाव लड़ूं, लेकिन सोनिया गांधी नहीं चाहती अभी फिलहाल कि वो आए, वो क्योंकि वो ओवरशैडो कर देंगे राहुल गांधी को। वो चाहती है भी राहुल गांधी ही सामने दिखने चाहिए, इसलिए प्रियंका गांधी को मजबूर किया जा रहा है कि तुम बैक सीट लो। अब अभी क्या हुआ आपने खुद देखा, रॉबर्ट वाड्रा ने सब जगह सब जगह इंटरव्यू दिए, बाई मतलब बाई चांस पहला इंटरव्यू उन्होंने IndiaTV को दिया था।
रॉबर्ट वाड्रा का इंटरव्यू,
अब वो कह रहे हैं भाई घर का दामाद कह रहा है कि मुझे चुनाव लड़ना है, मुझे अमेठी से चुनाव लड़ना है, मुझे स्मृति ईरानी के सामने चुनाव लड़ना है।
सीटों के नाम बता रहे हैं, अमेठी से लड़ना है, रायबरेली से लड़ना है, सुल्तानपुर से लड़ना है, मुरादाबाद से लड़ना है।
तो अब दामाद चाह रहे हैं कि मैं चुनाव लड़ूं, और वो इंटरव्यू में भी कह रहे हैं प्रियंका भी चाहती है मैं चुनाव लड़ूं, क्यों नहीं लड़ रही प्रियंका चुनाव?
रॉबर्ट वाड्रा जो है हर चुनाव में, मतलब हर चुनाव में, उन्नीस का चुनाव हो, चौदह का चुनाव, अपनी इच्छा जाहिर करते हैं कि मुझे चुनाव लड़ना है, और उन्नीस में भी की थी, और तब अहमद पटेल ने इंटरवीन किया था, तब जाके उनको शांत किया गया था। और जहाँ तक प्रियंका गांधी के लड़ने की बात है, उसमें एक बात सही है कि वो चाहती है इलेक्ट्रल Politics में आए, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि तीन गांधी अगर एक साथ Politics में आ जाएंगे और तीन गांधी इकट्ठे मतलब संसद चले संसद चले जाएंगे, पार्लियामेंट जाएंगे, तो उसमें फिर बाकी रीजनल पार्टीज की तरह एक टैग लग जाएगा।
पार्लियामेंट जाएंगे,
इसलिए मुझे लगता है कि नहीं
ऑलरेडी लगा होगा आदेश।
और फिर जोर का लगा हुआ है।
लगा हुआ है, उसी से भाग रहे हैं ये। उस टैग के कारण ही पार्टी का ये हाल है कि परिवारवाद का जो टैग लगा है और बीजेपी का जो मेन अटैक है वो क्या है, यही तो है। तो इनकी कोशिश ये हो रही है अभी कि फिलहाल दो ही लोग संसद में रहें, जब तीस
कोई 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 खटपट, कोई कोई कंपटीशन है क्या दोनों के बीच में?
मैंने इन पिछले पंद्रह साल की रिपोर्ट में कभी नहीं देखा ऐसा, ना कभी कोई ऐसी रिपोर्ट सुनी। ऐसा कहते हैं बल्कि जिन जिन लोगों ने उनके बीच में जाने की कोशिश की है, जो जो भी पॉलिटिकल लोग हैं पार्टी के भीतर के, उनका नुकसान ही हुआ, फ़ायदा नहीं हुआ उनका। जिन्होंने बताने की कोशिश की कि दोनों के बीच में डिफरेंसेस हैं या करने की कोशिश की या एक सिंगल सिंगल बात की, तो उनका भारी नुकसान हुआ है।
आप बिलीव करते हैं ऐसा कुछ नहीं है?
नहीं, मुझे मैंने कभी सुना नहीं ऐसा।
मैं सिंपल तौर पे एक बात कहना चाहता हूँ, देखिए कांग्रेस में बिना कोटरी या किचन कैबिनेट के नहीं चल सकता। तो वो किचन कैबिनेट राहुल की भी है, वो किचन कैबिनेट प्रियंका की भी है। और मैं आपको ये बात बता दूं कि किचन कैबिनेट लड़वाते हैं, नेता कभी नहीं लड़ता, उसके नीचे के लोग लड़वाते हैं। और ये श्रृंखला कांग्रेस के अंदर रुक जाएगी। ये बीजेपी में भी होता है, मैं बीजेपी कोई अछूती नहीं है, नेताओं से नीचे के लोग जो है एक दूसरे को खूब लड़वाते हैं ताकि उनकी गुड्डी आगे बने रहे, उनकी गाड़ी आगे चलती रहे। ये हालत कांग्रेस में भी है और मैं मानता हूं कि राहुल और प्रियंका के बीच में इस तरह की ऑब्स्टिकल्स जरूर आते हैं। कितना मैच्योरली वो उसको संभाल पाते हैं इसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं।
इनके इनकी कोटरीज टकराती हैं या वो इनको टकराने की कोशिश करती हैं?
मैं आपको उदाहरण दे देता हूँ कैसे इनके बीच में क्या क्या आता होगा। अब जैसे राज्यसभा हुई थी तो राजीव शुक्ला, प्रमोद तिवारी को यूपी से राज्यसभा दी गई, वो priyanka gandhi के कोटे में गए। रणदीप सुरजेवाला, हाँ हाँ ऐसे ही होता है।
priyanka gandhi के कोटे में गए।
ये ये है जो असली कहानी है जिसके बारे में आप जानना चाह रहे हो ना, जो है क्या कि ये ये उनके कोटे में उनके नज़दीकी हैं।
अच्छा हाँ ओके,
राजीव शुक्ला बहुत क्लोज हैं priyanka gandhi के, प्रमोद तिवारी क्लोज हैं, उनकी बेटी वहाँ पे एमएलए हैं उत्तर प्रदेश में। ऐसे ही जब रणदीप सुरजेवाला गए तो वेणुगोपाल गए तो राहुल गांधी के कोटे में गए। ये है कोटरीज। हर किसी की अपनी लाइकिंग डिसलाइकिंग है, हर किसी के अपने लोग हैं, तो ऐसे ही राहुल और प्रियंका की पार्टी में लोग हैं।
और कोटा चलता है, कोटा चलता है,
कोटा चलता है, राहुल राहुल कोटा, प्रियंका
कोटा चलता है। हाँ
कभी कभी ऐसा हो
कोटा,
हाँ।
जाता है आरएसी हो जाता है कोटे से, ना ना
उसमें हो सकता है कभी कभी डिफरेंस।
अभी
आरएसी जब होता है ना तब बहुत झगड़ा होता है।
अभी अभी एक एग्जांपल देता हूं आपको। एक कोटा चला खड़गे साहब का भी, नासिर हुसैन को लेके आए सेकंड टाइम कर्नाटका से, वो खड़गे साहब के कोटे में था, वो सिंगल ही नाम आया था।
हाँ,
तो ऐसे कोटा सिस्टम होता है, कोई ऐसा झगड़ा नहीं है कि भाई हाँ ये है कि अपने अपने
तभी तो नहीं नहीं तभी तो मेरे दोस्त पवन खेड़ा ने कहा था कि
कभी कभी तो क्लैश हो जाता होगा वगैरह शायद।
तपस
शायद मेरी
है
मेरी
परिक्रमा में कोई चूक
ना?
तपस्या में कुछ कमी
रह चूक रह गई,
एक एक मिनट, अब बस
मेरी तपस्या में कमी रहेगी।
तपस्या में कमी रह गई।
एक मिनट रह गया मेरे पास, बस एक मिनट है। आपको राहुल गांधी प्राइम मिनिस्टर बनेंगे क्या? अभी नहीं या कभी?
देखिए, लगता तो नहीं जिस तरह से जिस तरह से उनकी हालत है और जिस समय से उन्होंने पिछले दस साल में कुछ करा भी ऐसा नहीं कि संगठन को मजबूत कर दिया हो, नेता पैदा कर दिए हो कि एकदम से कि भाजपा डाउन होती है, और वो कभी घरेलू बनना भी चाहते हैं तो जैम बनाते हैं। मतलब मैं तो देखा मामलेट, उसे इटालियन में मामलेट कहते हैं, मतलब वो ध्यान से चुन रहे हैं, बास्केट भी उतनी फैंसी है, तो उनके जो आइडियाज भी हैं वो बिल्कुल इतने out of turn, out of place हैं, तो मुझे नहीं लगता कि उनके हिंदुस्तान से बिल्कुल आउट ऑफ टच है वो।
मार्मलेड, मार्मलेड। आपको लग रहा है वो हिंदुस्तान से आउट ऑफ टच है? आप प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं? ख्वाहिश है? कभी कहते नहीं है ये बात?
जिस दिन कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था उस दिन साफ कह दिया था कि मैं इस रेस से बाहर हो चुका हूं अब।
ओ।
और अब जब आपने सवाल पूछा दीपक जी से कि वो आदमी जिद करके कौन बैठा हुआ है, ये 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 खुद कहते हैं अपने नेताओं को बीच में बैठा के कि मैं इस इस खेल में हुई नहीं अब, क्योंकि ये जानते हैं कि जो संघर्ष चल रहा है अभी ये बहुत लंबा है।
हाँ। अच्छा। ये मान रहे हैं कि इलेक्शन
ये अभी नहीं, उन्नीस में मान लिया था और एक अपने कोर ग्रुप की मीटिंग में कहा था कि लंबा संघर्ष है, सोच समझ के रहिए मेरे साथ, मैं तैयार हूं, आप लोग तैयार हो देख लीजिए।
अच्छा। ओ। इलेक्शन तो गया मान चुके हैं, उन्नीस से ही मान चुके हैं।
नहीं नहीं नहीं, उन्नीस से मान चुके हैं कि संघर्ष लंबा है, कब तक चलेगा मुझे नहीं पता।
अच्छा ठीक है।